डबल मर्डर के बाद अजनारा सोसाइटी के लोगों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। अजनारा सोसाइटी के सैकड़ों लोगों ने सड़क पर प्रदर्शन किया है। कानून व्यवस्था और बिसरख थाना पुलिस को लेकर प्रदर्शन किया गया है। सोसाइटी में तैनात सुरक्षा गार्डों को बदलवाने की मांग भी की गई है। जाहिर सी बात है कि सोसाइटी के भीतर दो संदिग्ध जो हैं वो काफी देर तक घूमते रहते हैं। सी सी टी वी फुटेज में सामने आया है कि वो गाड़ी के आसपास भी घूम रहे हैं और डबल मर्डर हो जाता है। ऐसे में सुरक्षा गार्ड क्या कर रहे थे? सोसाइटी के भीतर जितने भी सुरक्षा गार्ड थे वो इसलिए रखे जाते हैं कि सोसाइटी में जब एंट्री होती है तो वो उस वक्त पूछताछ करते हैं कि आखिर जो व्यक्ति है वो सोसाइटी के भीतर किसके यहाँ जा रहा है। कई बार आ, संदिग्ध व्यक्तियों की पहचान पत्र भी मांगे जाते हैं, लेकिन अब जो है ये प्रदर्शन देखने को मिला है। अजनारा सोसाइटी के लोगों ने प्रदर्शन किया है पुलिस के खिलाफ और अब सोसाइटी के भीतर बात की जा रही है सुरक्षा गार्डों को बदलने की। हमारे सहयोगी अकरम इस वक्त हमारे साथ है, जुड़ चुके हैं। सीधा रुख करते हैं अकरम का। अकरम, एक तरफ सोसाइटी के लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, दूसरी तरफ ये सी सी टी वी फुटेज जो सामने आया है, क्या पुलिस अभी तक शिनाख्त कर पाई है ये दो संदिग्ध व्यक्ति कौन है, या फिर सुरक्षा गार्डों से किसी तरह की कोई जानकारी मिल पाई है सोसाइटी के कि आखिर इनकी एंट्री कैसे हो गई?
देखिए श्वेता, पूरी घटना की बात की जाए तो बदमाशों ने देर रात ताबड़तोड़ गोलियां बरसाकर बताया जाता है बीस से पच्चीस राउंड गोलियां चलाई थी, जिसके बाद दोनों प्रॉपर्टी डीलरों की हत्या कर दी थी। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इसी गाड़ी में जिसमें हत्या हुई उसमें चार लोग बैठे हुए थे, जिसमें से सिर्फ दो लोगों को टारगेट किया गया। तो ये पूरी तरह से तय है कि पहले अच्छी तरीके से रैकी की गई थी, उसके बाद घटना को अंजाम दिया गया। और पुलिस की अब तक की कार्रवाई की बात की जाए तो लगभग बीस घंटे बीतने को हैं, लेकिन अभी तक पुलिस अपराधियों तक नहीं पहुंच पाई है। और सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि जिस सोसाइटी में यह हत्याकांड को अंजाम दिया गया वहां बड़ी संख्या में सुरक्षा गार्ड तैनात हैं और जो पॉश सोसाइटी है उसमें बेहद कड़ी सुरक्षा होती है, लेकिन इस सब के बावजूद भी बदमाश आसानी से निकल गए। और दूसरी बड़ी बात यह है जो कि पुलिस प्रशासन पर सीधा सवाल खड़ा करती है, बिसरख थाना इलाके में ये मर्डर हुआ और वहां पर कई ऐसी चौकी हैं जो पॉश सोसाइटियों के आसपास खोली गई हैं, बनाई गई हैं और वहां पर हमेशा सुरक्षाकर्मी तैनात रहते हैं, सुरक्षा का दावा किया जाता है। लेकिन घटना के बाद नाकाबंदी के बावजूद भी पुलिस के हाथों से बदमाश फिसल गए और अभी तक हाथ नहीं आए हैं। पूरी घटना को देखते हुए अब जो एडिशनल सी पी हैं लव कुमार, जो पहले गौतम बुद्ध नगर के कप्तान रहे हैं और उन्हें अच्छा अनुभव भी है, उन्होंने सीधी कमान संभाल ली है। सात टीमें इसमें लगाई गई हैं। हालांकि परिवार ने रंजिशन भी बात कही है हत्या की, जिसके लिए सात लोगों को नामजद कराया गया है। पुलिस इस एंगल पे भी जांच कर रही है। इसके अलावा प्रॉपर्टी से लेकर भी मामले को पुलिस जोड़ रही है और ये तफ्तीश में लगी हुई है कि आखिर ये लोग हैं कौन। चूंकि एक सी सी टी वी फुटेज भी सामने आया था जिसमें दो लोग बारी बारी से रैकी कर रहे थे और फोन पे कुछ बातचीत भी कर रहे थे, तो जाहिर सी बात है कि घटनाक्रम से पहले, घटना से अंजाम देने से पहले पूरी तरीके से रैकी की गई थी। और अगर इन लोगों की एंट्री की बात की जाए तो पहले जिस मेन गेट से बदमाश।
अकरम, आप बता रहे हैं कि चार लोग उस वक्त मौजूद थे जब ताबड़तोड़ गोलियां चली, उस वक्त चार लोग मौजूद थे लेकिन दो लोगों को टारगेट किया गया। जो दो लोग बच गए उनसे पूछताछ नहीं हुई है, उन्होंने कुछ नहीं बताया।
देखिए, उनसे उन्हें बहुत मामूली सी चोट थी, कोई ज़्यादा गंभीर नहीं है, लेकिन उन लोगों से भी पूछताछ हो रही है। पुलिस का कहना है कि जो रैकी है और जो गाड़ी में दो लोग बैठे हुए थे, उनका कहना है कि डालचंद और अरुण दोनों आगे की सीट पर बैठे हुए थे, सिर्फ उन्हें ही टारगेट करके गोली मारी गई। तो जाहिर सी बात है ये जो दो दोस्त थे इनसे भी पुलिस पूछताछ कर रही है कि कहीं इनका तो रैकी में शामिल नहीं थे या इनका किसी तरीका इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि इन लोगों को चोटें नहीं आई हैं। तो पुलिस की अगर अब तक की बात की जाए तो बीस घंटे में भी पूरे हाथ खाली है और लगातार गौतम बुद्ध नगर के बिसरख थाना इलाका ऐसा है जहां पर क्राइम का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है और इतनी बड़ी जघन्य हत्याकांड को अंजाम देने के बाद बदमाश फरार हैं।
चलिए अकरम, ये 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 क्राइम का ग्राफ बढ़ता जा रहा है, लेकिन ये आश्चर्य की बात है कि चार लोग गाड़ी में होते हैं, दो को टारगेट किया जाता है, बीस से पच्चीस गोलियां चलाई गई आप जैसा कि बता रहे हैं, और उसमें सिर्फ दो लोगों की मौत होती है, दो को सिर्फ मामूली चोट आपके कहने पर आई है। तो उन दो लोगों से पूछताछ में चीजें और निकलकर सामने आएंगी क्योंकि वो दो लोग संदिग्ध हो सकते हैं। गाड़ी में चार लोग बैठे हैं, बीस से पच्चीस गोलियां चलती है, सिर्फ दो लोगों की मौत होती है, दो लोगों को टारगेट किया जाता है। ये अपने आप में एक आश्चर्य की बात है कि आखिर उन्हीं दोनों को टारगेट करना था, बाकी दो लोगों को क्यों छोड़ दिया गया? वो पहचान भी कर सकते थे कि किसने गोलियां चलाई या क्या। तो इन दोनों से भी पूछताछ होना चाहिए। पुलिस जांच पड़ताल कर रही है, उस जांच पड़ताल पर नजर बनाए रखिए। फिलहाल हाथ खाली है पुलिस के, लेकिन जल्द ही लगता है पुलिस इस मामले में खुलासा कर सकती है। अकरम, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।